Good morning to all the future officers. Current affairs की सीरीज में 26 March में हम पहुंच चुके हैं। I hope आपके एग्जाम की तैयारी अच्छे से चल रही होगी। अभी you have to be very very serious about your preparation because अभी बहुत ही कम टाइम पड़ा है आपके एग्जाम के लिए एंड एवरी डे आपके जो भी असाइनमेंट्स होते हैं वो आपको कंप्लीट करने पड़ेंगे। This is brief introduction about me. My name is Prince Luthra, All India rank 577 from UPSC CSE 2014 batch. आपको कोई भी डाउट होता है तो आप @prince_luthra पे मुझे टेलीग्राम कर सकते हैं। आज के टॉपिक्स देख लेते हैं जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो शुरुआती दौर में म्यूटेंट कोरोना वायरस के बारे में जानेंगे, Suez canal के बारे में भी एक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, साइक्लोन्स के बारे में जानने की कोशिश करेंगे, लोकपाल भी न्यूज में था, इनको लेकर भी एक क्वेश्चन हम डिस्कस करने वाले हैं, Chief Justice of India, then Zabarwan range को लेकर भी एक एक क्वेश्चन हमारा रहने वाला है। Then next रहेगा मैनग्रोव्स कवर को लेकर, then Shigmotsav क्या है इसके बारे में जानेंगे। Then एक क्वेश्चन हमारा रहेगा फेस्टिवल रिलेटेड क्वेश्चन। आपके जो भी क्वेश्चंस है लास्ट 1 ईयर के वो यहाँ पे आपको आपकी यूट्यूब की होम स्क्रीन पे दिख रहे होंगे, इनको जरूर आप अटेम्प्ट करिएगा because last 1 year के जो current affairs हैं इसके थ्रू आपके पूरे कंप्लीट हो जाएंगे जो एमसीक्यूज पिछले एक साल में हमने कवर करे हैं और जो कि आपके इस साल में जितने भी एग्जाम होने वाले हैं उसके लिए इंपॉर्टेंट है। ये जो वीडियोज रहेंगे 1 से 2 मिनट के रहने वाले हैं, तो इसको स्टार्ट करिएगा और आंसर को मेरे आंसर देने से पहले कर दीजिएगा और फिर उसकी एक्सप्लेनेशन को ध्यान से सुनिएगा। चलिए, और आपके लिए जो फ्री सीरीज है वो भी NetMock IAS के ऊपर अवेलेबल है। पिछले एक साल के जो एमसीक्यूज है उसकी series freely NetMock IAS application के ऊपर अवेलेबल है। यहाँ पर जाके आप उस पूरी सीरीज को प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा। एक साल के जो 365 डेज के जो current affairs के एमसीक्यूज हैं वो अवेलेबल है, उनको प्रैक्टिस करना काफी जरूरी है। इसी वजह से वो फ्री ऑफ कॉस्ट रखे गए हैं ताकि आपके अपकमिंग एग्जाम के अंदर बिल्कुल भी परेशानी आपको ना करनी पड़े। जो वेरियस सीरीज है जिसमें आपकी 100 डेज की सीरीज है, 200 डेज की सीरीज, 2022 या 23 की जो सीरीज है उसको आप एनरोल कर सकते हैं because Holi 50 code को यूज कर सकते हैं to get the straight 50% discount. तो इस चीज को यूज कर लीजिएगा जब आप exam.netmock.com पे जाकर सीरीज को अंदर एनरोल करने की कोशिश करते हैं, then take this benefit Holi 50 code को यूज कर लीजिएगा। चलिए जल्दी से टारगेट को सेट करें, कितना टारगेट आप सेट करके चल रहे हैं so that we could actually achieve it और डेली बेसिस पे हम अपने टारगेट की या तो उसे क्रॉस कर पाए एटलीस्ट उसके पास तो पहुंच पाए। जल्दी से टारगेट को सेट करें। 6 क्वेश्चन जो है, 6 का जो स्कोर है वो यहाँ पे सेफ स्कोर रखा गया है, मतलब वो आपका कट ऑफ का स्कोर है। 6 या 6 से ज्यादा आपको स्कोर करना ही है और अगर फर्स्ट टाइम में नहीं कर पाते हैं तो आपके पास मल्टीपल टाइम अटेम्प्ट का ऑप्शन रहता है कि नेक्स्ट टाइम आप इसे 6 के जो स्कोर है उसको क्रॉस कर ले। बट कोशिश करिएगा डेली बेसिस पे देखकर अपने स्कोर को इन अपर 2 ब्रैकेट्स के अंदर जो कि सेफ जोन कहलाता है इसके अंदर सेट करने की। चलिए आज के पहले क्वेश्चन पे चलते हैं। Where in the world the double mutant coronavirus variant is found. तो अभी अभी आपने काफी न्यूज में देखा होगा कि डबल म्यूटेंट कोरोना वायरस जो है उसके बारे में काफी सारी न्यूज आ रही है। वो क्या है वो तो हम देखेंगे, लेकिन कहां से इस चीज की न्यूज आ रही है, कहां पर ये पाया गया है, चाइना, इंडिया, यूएस या पाकिस्तान, बताएं।
सोचिए क्या आंसर होगा, आपने डेफिनेटली न्यूज में देखा होगा इसको। चलिए देखिए, new double mutant variant of corona virus जो है उसे अभी रिसेंटली डिटेक्ट किया गया। कुछ सैंपल्स जो थे वो इंडिया से इकट्ठे किए गए थे, कलेक्ट किए गए थे, और वहां पर ये डबल म्यूटेंट जो है निकल के आया, डबल म्यूटेंट वेरिएंट जो है कोविड का वो निकल के आया। ऑफिशियल्स जो है इसको चेक कर रहे हैं कि जो वेरिएंट है जिसमें टू म्यूटेशंस जो है, पहले क्या होता था एक आधी म्यूटेशन जो है वो सामने आती थी, लेकिन यहाँ पे दो म्यूटेशंस जो है वो साथ में आ गई है, उसकी वजह से ही वायरस जो है और भी ज्यादा डेंजरस हो गया है। ठीक है, और ये कहा जा रहा है, ऐसा एक तरीके से अनुमान लगाया जा रहा है, अभी it's in the assumption only कि हो सकता है ये ज्यादा इन्फेक्शियस हो म्यूटेशन की वजह से, और वो भी डबल म्यूटेशन की वजह से। साथ ही साथ जो वैक्सीन है, हमने यहाँ पे वैक्सीन का जो यहाँ पे वैक्सीन बनाई है उसका भी इंपैक्ट जो है इस पर्टिकुलर म्यूटेंट कोरोना वायरस पे या फिर कहें डबल म्यूटेंट कोरोना वायरस के ऊपर जो वैक्सीन है उसका प्रभाव कम पड़े। ठीक है, तो ये डबल वैमी हो गया हमारे लिए, एक तो डेंजरस ज्यादा हो गया और फिर वैक्सीन का हो सकता है इसके ऊपर इंपैक्ट या अफेक्ट कम हो, तो दोनों तरीके से हमारे लिए डेंजरस हो जाएगा। ठीक है, तो कहां से आया है? इंडिया में अभी सैंपल्स जो वो देखे गए, बी आपका आंसर हो जाएगा। Unique double mutant corona virus variant with a combination of mutation, कहीं पर भी पूरी दुनिया में नहीं देखा गया, अभी सिर्फ इंडिया में देखा गया। Mutation in the virus पर से ये कोई सरप्राइजिंग नहीं है, पहले भी काफी सारे इंस्टेंसेस के अंदर जब हम दूसरे इबोला वगैरह की बात करते हैं वहां पर देखा गया, लेकिन प्रॉब्लम तब होती है जब ये देखा जाता है कि वैक्सीन का इंपैक्ट उसके ऊपर कम हो रहा है और इसकी वजह से जो इन्फेक्शन है वो ज्यादा हो रहा है। चलिए, ये कॉज ऑफ कंसर्न बन जाता है, तो आंसर यहाँ पे बी हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। नेक्स्ट टॉपिक हमारा सुएज कनाल को लेकर है। पूछा गया सुएज कनाल को लेकर सबसे पहले तो जो टॉपिक है उसको अंडरलाइन करें। करेक्ट पूछा है कि तीन स्टेटमेंट में से करेक्ट बताएं कौन सी है, देख लेते हैं। The canal separates the African continent from Asia. Asia और अफ्रीका को ये अलग अलग करता है, हो सकता है। It is one of the world's most heavily used shipping lanes, जिसके ऊपर 12% पूरी दुनिया का जो ट्रेड है बाय वॉल्यूम वो करा जाता है। It connects the Mediterranean Sea and the Red Sea. Mediterranean और रेड सी को ये कनेक्ट करता है। सोचिए इसके बारे में क्या आंसर हो सकता है। ये आपका मिला जुला सा क्वेश्चन है जिसमें आपकी जीके जीएस भी टेस्ट हो रही है, साथ ही साथ आपकी मैप की नॉलेज जो है वो काफी अच्छे से चेक हो रही है। सोचिए इसके बारे में। चलिए, सुएज कैनाल न्यूज में थी, एक बार इसके बारे में जान लेते हैं। सुएज कैनाल जो 192 किलोमीटर लंबी एक लेन है जिसके थ्रू कार्गोज जो होते हैं, शिप के जो कार्गोज होते हैं उनको पास किया जाता है। इसमें है क्या, यूरोप से नॉर्थ अफ्रीका, वेस्टर्न एशिया में आना जाना हो तो इस रास्ते को अडॉप्ट किया जाता है, क्योंकि इस रास्ते को अडॉप्ट करने से हमें राउंड the Africa नहीं जाना पड़ता है। देखिए मैं आपको दिखाता हूं एक बार। सो यहाँ पे ये आपका मिडिल ईस्ट है, then यहाँ पे आपका एशिया हो जाता है, ये आपका अरेबियन रीजन है, ये आपका ये वाला रीजन आपका क्या हो जाता है, अफ्रीका हो जाता है। ऊपर आपका ये वाला जो रीजन है ये आपका यूरोप हो जाता है, this is your Asia.
तो क्या होगा, ये जो रास्ता है बीच में से ही जो शिप्स हैं, कार्गोज हैं, उनको पास किया जाता है। एशिया से कोई चीज अगर पहुंचानी है यूरोप तक तो इस रास्ते को यूज किया जाता है। सिमिलरली यहाँ से एशिया तक पहुंचानी तो इस रास्ते को यूज किया जाता है। अगर ये रास्ता नहीं होता, ये बंद होता है यहाँ से, तो ये जो पूरा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है इसके से नीचे से घूम के जाना पड़ता, और इसी वजह से ये पर्टिकुलर लोकेशन जो है एक स्ट्रेटेजिक पॉइंट बन जाता है। ठीक है, तो कैनाल सेपरेट करता है अफ्रीकन कॉन्टिनेंट को एशिया से, बिल्कुल ठीक है, पहली स्टेप आपकी ठीक हो जाती है। It is one of the world's most heavily used shipping lanes, क्योंकि भाई रास्ता इतना ज्यादा बच जाता है इसे कि यहीं से ही वेरियस कंट्रीज अपने कार्गोस को भेजना प्रेफर करते हैं। ठीक है, तो सेकंड स्टेटमेंट भी आपकी यहाँ पे करेक्ट हो जाती है। ये मेडिटेरेनियन और रेड सी को कनेक्ट करता है, तो ये स्टेटमेंट भी ठीक है, मेडिटेरेनियन और रेड सी को इसी कनाल के द्वारा कनेक्ट किया जाता है। लॉन्ग कार्गो शिप नेम जिसका नाम था एवर गिवन, ये स्टक हो गया near the southern end of the Suez Canal due to mishap caused by bad weather. तो अभी वहां पे वेदर अच्छा नहीं था, उसकी वजह से ये जो पर्टिकुलर शिप था ये न्यूज में था और ये वहां पे स्टक हो गया था। इसी वजह से सुएज कनाल भी न्यूज में आई और सुएज कनाल के ऊपर क्वेश्चन बन के आ सकता है। This is causing a huge jam. अब ये जो शिप फंस गया, जैसे कि रोड पे भी होता है ना, रोड पे अगर किसी की गाड़ी खराब हो जाती है तो क्या होता है, वहां पे एक तरीके से ट्रैफिक जैम जैसी सिचुएशन क्रिएट हो जाती है। उसी तरीके से देखिए सुएज कनाल कोई बहुत बड़ा रास्ता तो है नहीं, बहुत छोटी सी जगह है यहाँ से, ठीक है, निकलने के लिए। तो यहाँ पर अगर कोई शिप स्टक हो जाएगा किसी भी रीजन की वजह से, तो एक तरीके से जैम लाइक सिचुएशन जो वो क्रिएट हो जाएगी, जो कि अभी यहाँ पे हो गई है। तो यहाँ पे काफी वेसल्स का जैम क्रिएट हो गया है और वो यहाँ से आ जा नहीं पा रहे हैं, ठीक है, और जिसकी वजह से इसको, ये जो इंटरनेशनल ट्रेड है इसको भी नुकसान हो रहा है, क्योंकि इस रीजन को एक काफी इंपॉर्टेंट टर्म है इंटरनेशनल ट्रेड आर्टरी, इस रीजन को इंटरनेशनल ट्रेड आर्टरी कहा जाता है। इस वजह से ये जो जैमिंग है ये काफी नुकसान पहुंचा सकती है इंटरनेशनल ट्रेड को, जो कि अभी हो भी रहा है, ठीक है। This was the news जिसकी वजह से सुएज कैनाल न्यूज में थी। इसके ऊपर एक क्वेश्चन और भी डिस्कस करेंगे, but right now will just confine our discussion to this point. और तीनों स्टेटमेंट ठीक होने की वजह से आंसर आपका डी हो जाएगा। और चलते हैं अभी नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number 3, which of the following cyclone damaged Sundarbans region in 2020। तो 2020 में सुंदरबन रीजन को वेस्ट बंगाल के अंदर किसने सबसे ज्यादा डैमेज किया था? इसके ऊपर क्वेश्चन इसलिए बनाया गया है क्योंकि अभी बंगाल के अंदर इलेक्शन आ रहे हैं, इलेक्शन के ऊपर क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर ये चीजें कम पूछी जाती है। Once you become the Election Commission of India या उस पर्टिकुलर कमीशन को आप ज्वाइन करते हैं तो आपको इसके बारे में नॉलेज ज्यादा होनी चाहिए। एग्जाम के पर्सपेक्टिव से क्वेश्चन इलेक्शंस को लेकर नहीं आता, लेकिन वहां पे जितनी भी पार्टीज खड़ी हैं इलेक्शन के अंदर फाइट कर रही हैं, they are saying the same thing कि एक बार हम जीत के आते हैं तो जो सुंदरबन का एक डेवस्टेशन देखा गया था पिछले साल, या सुंदरबन जो यहाँ पे डैमेज हुए थे एक पर्टिकुलर साइक्लोन की वजह से, हम उसको रीबिल्ड करने में हेल्प करेंगे, ऐसा वेरियस पार्टीज कह रही हैं, ठीक है। अब पार्टीज कौन सी जीतेगी कौन सी नहीं जीतेगी उसमें हमारा इंटरेस्ट नहीं है, ना होना चाहिए। अभी राइट now administrative perspective से देखें तो क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि ऐसा कौन सा साइक्लोन था जिसकी वजह से सुंदरबन नष्ट हुए थे, क्योंकि काफी सारी पार्टीज जो है वो यही कह रही है कि सुंदरबन जो पिछले साल नष्ट हुए थे उनको हम दोबारा निर्माण करने में उसका हेल्प करेंगे। तो यहाँ पे बुलबुल था, फेनी था, निसर्ग था या फिर एम्फान था। सोचिए।
चलिए, तो यहाँ पे मैंने आपको बताया कि सुंदरबन को डेवलपमेंट करने के लिए वेरियस पॉलिटिकल पार्टीज जो है वो कोशिश कर रहे हैं कि जो बंगाल की जनता है उनको मोटिवेट किया जा सके, परसुएट किया जा सके, ताकि उनके वोट को हासिल किया जा सके। सुंदरबन रीजन जो था लास्ट ईयर एम्फन की वजह से काफी ज्यादा डेवस्टेट हो गया था, काफी ज्यादा डैमेज जो था वो यहाँ पर देखा गया था। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? D will be your correct answer. चलिए, तो बे ऑफ बंगाल में आया था, ये चीज भी ध्यान रखिएगा एम्फन के बारे में। बाकी भी जो बुलबुल है, फेनी है, निसर्ग है, ये भी कहाँ कहाँ पे आए थे बताइएगा, और इनकी वजह से सबसे ज्यादा नुकसान कहाँ हुआ था वो भी मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन के अंदर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 4 को देख लेते हैं। ये लोकपाल को लेके है, पूछा कि लोकपाल को लेके बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है। लोकपाल अभी न्यूज में थे, लोकपाल लोकायुक्त दोनों ही न्यूज में थे। वैसे 2013-14 में जो आपका अन्ना हजारे का मूवमेंट हुआ था उसके बाद जो बॉडी थी उसको एक आप कह सकते हैं कि स्टैट्यूटरी स्टेटस तो मिला ही था, लेकिन काफी सारी जगहों पे, पहले सिर्फ कुछ ही जगहों पर, कुछ ही राज्यों के अंदर ये ओम्बड्समैन का जो एक ऑफिस है वो क्रिएट किया गया था, लेकिन 2013-14 के बाद काफी ज्यादा इसको बूस्ट मिला और काफी सारे राज्यों को ये पर्टिकुलर ऑफिस को बनाना पड़ा। लोकपाल एक मल्टी मेंबर बॉडी है, हो सकता है ये एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, ये भी हो सकता है, इसको कॉन्स्टिट्यूशन स्टेटस जो है वो दिया हुआ है। सोचिए इसके बारे में, फिर करते हैं डिस्कशन। चलिए देखिए, अगर पहली स्टेटमेंट को देखें तो यस, लोकपाल जो एक मल्टी मेंबर बॉडी है, पहली स्टेटमेंट करेक्ट हो जाती है, और स्टैट्यूटरी स्टेटस जो है वो भी इसको दिया हुआ है, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन स्टेटस इसको नहीं दिया हुआ, ध्यान रखिएगा। आंसर हो जाएगा ए। जब लोकपाल बिल पास हुआ था तो एक अमेंडमेंट लेके आई गई थी जिसके थ्रू इसको कॉन्स्टिट्यूशन स्टेटस देने की बात करी जा रही थी, लेकिन हाउस के अंदर उसको डिलीट कर दिया गया और कॉन्स्टिट्यूशन स्टेटस इसको नहीं दिया गया। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा जो लोकपाल है इसका फंक्शन होता है ऑम्बड्समैन का, एंड ये जितने भी करप्शन के एलिगेशन होते हैं उनको इंक्वायर करता है। ठीक है, सर्टेन पब्लिक फंक्शनरीज जो होते हैं, जो लगता है कि किसी ना किसी तरीके से करप्शन या भ्रष्टाचार के अंदर लिप्त है, उनके अगेंस्ट में एलिगेशंस है, तो वहां पर लोकपाल और लोकायुक्ता दोनों ही अपने अपने रोल जो है वो निभाते हैं। ठीक है, ये जो टर्म है लोकपाल और ये जो टर्म है लोकायुक्ता, कोई मुझे बता सकता है किसके द्वारा ये कॉइन करी गई थी? कोई ना कोई व्यक्ति तो ऐसा होगा ना जो ये टर्म्स को लेके आए थे। तो यहाँ पे आंसर है डॉक्टर LM Singhvi. ठीक है, टर्म ऑफ ऑफिस की बात करें लोकपाल चेयरमैन एंड मेंबर्स की, तो 5 साल का रहता है या फिर till the age of 70 years, ध्यान रखिएगा। ज्यूरिसडिक्शन लोकपाल की देखिए तो इसमें प्राइम मिनिस्टर हो, मिनिस्टर्स हो, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो, ग्रुप ABCD officers हो, तो ये सारे ऑफिशियल सेंट्रल गवर्नमेंट के ये भी इसके अंदर इंक्लूड होते हैं। तो once you become the civil servant you will also be under the purview of Lokpal, ध्यान रखिएगा। तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा हमारा A will be the correct answer. चलते हैं क्वेश्चन नंबर 5 के ऊपर। क्वेश्चन नंबर 5 को देख लेते हैं। कंसिडर the following statements, दो स्टेटमेंट्स देके पूछे हैं कि बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है। Article 124 of the Constitution of India provides for the manner of appointing judges to the Supreme Court. Article 124 जो है कॉन्स्टिट्यूशन का, वो ये बताता है कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस को कैसे अपॉइंट करना है, क्या मैनर के प्रोसेस, क्या प्रोसीजर रहने वाला है। Maybe there is no specific provision in the Constitution for appointing Chief Justice. Chief Justice को अपॉइंट करने के लिए कोई स्पेसिफिक प्रोविजन जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर नहीं दिया गया। सोचें क्या आंसर होगा, फिर करते हैं डिस्कशन।
चलिए देखिए, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया अभी कौन है, कोई नाम बता सकते हैं मुझे? सीजेआई कौन है अभी? मिस्टर शरद ए बोबडे। ठीक है, उन्होंने अपकमिंग सीजेआई जो है उनका नाम रेकमेंड किया है, क्योंकि यूजुअली ये एक प्रैक्टिस होती है कि जो जाने वाले सीजेआई होते हैं वो आने वाले सीजेआई का नाम रेकमेंड करके जाते हैं, और आने वाले जो सीजेआई हैं उनका नाम रेकमेंड किया है। यहाँ पे किसका नाम रेकमेंड किया? Justice NV Raman. He is the senior most जज ऑफ the Supreme Court. और नेक्स्ट टॉप जज के लिए जो ये टॉप मोस्ट पोस्ट रहती है सीजेआई की, उसके लिए नाम रेकमेंड किए। CJI should be the senior most जज ऑफ the Supreme Court. ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जज वैसे भी होते हैं। लॉ मिनिस्टर जो है वो रिकमेंडेशन लेते हैं आउटगोइंग सीजेआई की, तो वैसे भी लॉ मिनिस्टर जो है वो यहाँ पर मिस्टर शरद ए बोबडे से पूछेंगे भी सही कि आपको क्या लगता है कि नेक्स्ट सीजेआई कौन होना चाहिए, उनका जो रिकमेंडेशन है वो लिया जाता है और यहाँ पे अप्रोप्रिएट टाइम के अंदर न्यू सीजेआई को अपॉइंट कर दिया जाता है। ये पूरी न्यूज थी, यहाँ पे जो नाम है वो रिकमेंड किया गया, इसी वजह से ये सीजेआई का किस्सा पूरा न्यूज में था और हमने यहाँ पे डिस्कशन किया सीजेआई को लेकर ही। आर्टिकल 124 बताता है, बिल्कुल ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का, कि किस तरीके से सुप्रीम कोर्ट जजेस को अपॉइंट किया जाता है, बिल्कुल ठीक हो जाती है बात। लेकिन चीफ जस्टिस को अपॉइंट करने का कोई स्पेसिफिक प्रोविजन जो है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, हमारे संविधान के अंदर नहीं दिया गया। तो सेकंड स्टेटमेंट भी हमारी करेक्ट हो जाती है। आंसर क्या हो जाएगा? C will be your correct answer. ठीक है, चलिए, so this was the news. ये इन्फोग्राफिक था, यहाँ पे उनके बारे में पूरी चीजें दे रखी हैं कि उनका जन्म आंध्र प्रदेश में हुआ, कब हुआ, 1983 में एडवोकेट बने, then 2000 के अंदर परमानेंट जज बने आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के, उसके बाद function as the acting chief justice of Andhra Pradesh 2013 के अंदर, then elevated as the chief justice of Delhi high court, और उसके बाद elevated as the जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। ठीक है, स्पेशलाइजेशन कहां पर है? कॉन्स्टिट्यूशन मैटर्स के अंदर, क्रिमिनल मैटर्स के अंदर, service and interstate river laws के अंदर। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 6 के बारे में डिस्कशन करने से पहले crack UPSC exam in 100 days की सीरीज के बारे में जान लेते हैं। Now you know कि टाइम जो है वो काफी कम है आपके पास, सो आपको जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर करने हैं you can enroll in this series, और डेली बेसिस पे अपने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो है वो आप कवर कर सकते हैं। You have to give 2 hours every day, 2 घंटे आपको रेगुलर बेसिस पे यहाँ पे देने पड़ेंगे, जो कि आपके क्लास लेक्चर्स को कंप्लीट करने में हेल्प करेगा। एट the same time इसमें mock test सीरीज जो है वो भी इनबिल्ट है, तो डेली बेसिस पे भी आप जो आपके एमसीक्यूज होंगे उसको सोल्व करेंगे और वीकली बेसिस पे भी आपके mock test इसके अंदर होते रहेंगे। तो जब आप इस सीरीज के अंदर या 200 डेज की सीरीज में आप एनरोल करते हैं तो साथ ही साथ आपकी जो टेस्ट सीरीज है वो भी यहाँ पर साथ के साथ हो जाती है। और यहाँ पे फोकस यही किया जा रहा है कि वो 35-40 एमसीक्यूज जो है वो आपके एक्स्ट्रा यहाँ पे करेक्ट कराए जाए और कोशिश करी जाए कि कैसे वो 30-40 मार्क्स एक्स्ट्रा आपके prelims के अंदर अगर आप 60-70 की लाइन में आ रहे हैं वो कैसे इंक्रीज किया जाए। But you have to give 2 hours every day. जो आपको वीडियोस होंगे डेली असाइनमेंट के वो आपको देखने पड़ेंगे, और जो यहाँ पे आपको क्विजेस और एमसीक्यूज प्रैक्टिस करने के लिए दिए जाते हैं, इवन अभी यहाँ पे मिनी mock test जो है डेली बेसिस पे स्टार्ट कर दिए गए वो भी आपको यहाँ पे डेली बेसिस पे करने पड़ेंगे। But it will help you a lot in your journey to crack the civil service prelims examination. Prelims को क्रैक करने में ये सीरीज आपकी काफी ज्यादा हेल्प करने वाली है। सो 200 डेज की सीरीज या 100 डेज की सीरीज जो भी आपको कन्वीनियंट लगती है, जितना टाइम आप दे सकते हैं उस हिसाब से एनरोल कर सकते हैं और होली 50 कोड को यूज कर सकते हैं, राइट।
ठीक है, इसके साथ साथ अगर मिशन upsc 2022 अगले साल की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर भी मिशन upsc 2022 की सीरीज को exam.netmock.com के ऊपर एनरोल कर सकते हैं एज पर your convenience, जिस भी साल आप एग्जाम देने जा रहे हैं। लेकिन होली 50 कोड को जरूर यूज कर लीजिएगा सो that straight up आपको 50% डिस्काउंट जो है वो यहाँ पर मिल जाए। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 6 के ऊपर। क्वेश्चन नंबर 6 जो है ज़बरवान रेंज के बारे में पूछा गया। Zabarwan range is located between, किन दो रेंजेस के बीच में ये रेंज एग्जिस्ट करती है? Pir Panjal Great Himalayan range, eastern western Ghat के बीच में, विंध्या सतपुड़ा के बीच में, या फिर शिवालिक काराकोरम के बीच में। सोचिए। चलिए देखिए, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जो हैं उन्होंने सभी लोगों से कहा है कि जो ट्यूलिप गार्डन है वहां पे विजिट करना है। बेसिकली ट्यूलिप गार्डन जो है आपके ज़ाबरवान रेंज की फुटहिल्स पे लोकेट करते हैं जम्मू कश्मीर के अंदर। तो यहाँ पे एक तरीके से प्राइम मिनिस्टर ने सभी को इन्वाइट किया है कि ये ट्यूलिप गार्डन जो है काफी सुंदर दिखाई देते हैं, तो इनको आप विजिट कर सकते हैं, क्योंकि ये ज़ाबरवान रेंज जो है इसी वजह से न्यूज में थी और क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ने भी इस चीज के अंदर ये न्यूज में आए हैं तो ये चीज आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है। ज़ाबरवान रेंज एक शॉर्ट सब माउंटेन रेंज है जो कि पीर पंजाल और ग्रेट हिमालयन रेंज के बीच में फॉल करती है and that is in the central part of Kashmir valley in the union territory of Jammu and Kashmir India के अंदर। तो आंसर क्या हो जाएगा? Pir Panjal range and Himalayan range. So A will be your correct answer. एक बार मैप के ऊपर भी इसे देख लेते हैं। This is Great Himalayan range, यहाँ पे आपका पीर पंजाल है, ठीक है, और श्रीनगर से थोड़ा सा यहाँ अगर आप ईस्टर्न साइड देखेंगे हियर, यहाँ पे आपका ज़ाबरवान रेंज है, ठीक है। सो this location, सो ये दोनों के बीच में फॉल करती है, ये भी चीज ध्यान रखिएगा। और आपका जो डैशकम नेशनल पार्क है वो भी इसके पास फॉल करता है, ये भी चीज ध्यान रखिएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number 7। पूछा गया put the following from highest to lowest in terms of mangroves cover. Mangrove cover जो है इंडिया में आप जानते हैं अलग अलग जगहों पे मैनग्रोव्स पाए जाते हैं। इनकी खासियत जो है वो आप जो इकोलॉजी के लेक्चर्स चल रहे हैं आजकल 200 डेज की सीरीज के अंदर, उसमें आप देख सकते हैं, क्योंकि आज कल हमने इसी के ऊपर मैनग्रोव्स के ऊपर ही डिस्कशन किया था। तो वेस्ट बंगाल में सबसे ज्यादा है या अंडमान निकोबार में है या गुजरात में है, इसको आपको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है। सबसे पहले हाईएस्ट, फिर उससे थोड़ा कम और फिर उससे थोड़ा कम, ठीक है। तो घटते क्रम में आपको लगाना है, डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाना है। सोचिए। चलिए देखिए, सुंदरबंस के बारे में डिस्कशन अगर करें तो सबसे ज्यादा है वेस्ट बंगाल के अंदर, फिर आते हैं गुजरात के अंदर और फिर आते हैं अंडमान निकोबार। ये टॉप 3 प्लेसेस है इंडिया के अंदर। आंसर आपका हो जाएगा सी। सुंदरबन नेशनल पार्क की बात करें तो इसे एस्टेब्लिश किया गया था 1984 के अंदर and they constitute a core region within the tiger reserve. इसे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट के तौर पे भी डेजिग्नेट किया गया था 1987 के अंदर और इसे बायोस्फीयर रिजर्व के तौर पे डेजिग्नेट किया गया था यूनेस्को के द्वारा 2001 के अंदर। सुंदरबन वेटलैंड जो है इसे भी रिकॉग्नाइज किया गया है as the wetland of international importance, जो कि अगेन हम इकोलॉजी के अंदर ये चीजें डिस्कस कर चुके हैं इकोलॉजी के लेक्चर्स के अंदर। ये इसे बेसिकली Wetland of international importance Ramsar convention के अंतर्गत डाला गया था जनवरी 2019 के अंदर। तो अभी 2 साल पहले ही इसे डाला गया। ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट सुंदरबंस के बारे में भी मैंने आपको बता दिए, क्योंकि मैनग्रोव्स का जिक्र होगा तो सुंदरबंस के ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है। और यहाँ पर कब इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनाया, बायोस्फीयर रिजर्व, रामसर कन्वेंशन के हिसाब से वेटलैंड, ये सब चीजें एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है। साथ ही साथ मैनग्रोव कवर मैंने आपको बता दिया, इंडिया में मैनग्रोव कवर कहाँ कहाँ पे है वो भी मैं दिखा देता हूँ, लेकिन सबसे ज्यादा West Bengal, then Gujarat, then आपका अंडमान निकोबार, ठीक है। So these are the Sundarbans जो कि बांग्लादेश और इंडिया दोनों शेयर करते हैं। अराउंड 60% हिस्सा उनकी साइड है, 40% हिस्सा हमारी साइड है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number 8, जो कि है शिगमोत्सव के बारे में। शिगमोत्सव किसके साथ एसोसिएट करता है? तो ये बेसिकली पूछा है किस राज्य के साथ एसोसिएट करता है। क्या नागालैंड में इसे सेलिब्रेट किया जाता है, अरुणाचल प्रदेश में, गोवा में या फिर मिजोरम में? सोचे। चलिए देखिए, गोवा गवर्नमेंट जो है अभी न्यूज में थी क्योंकि उन्होंने शिगमोत्सव जो है, जिसको शिगमो फेस्टिविटीज भी कहा जाता है, तो शिगमोत्सव कहा जाए या Shigmo festivities, Shigmo festivities parade जो है उसको 3 लोकेशंस पर ही अलाउ किया है। पहले तो ये पूरे स्टेट के अंदर, पूरे राज्य के अंदर होती थी, लेकिन अभी सिर्फ पणजी में इसे किया जा सकेगा, पोंडा में किया जा सकेगा और मापुसा में किया जा सकेगा, ठीक है। इन 3 जगह पे ही कहा है कि आप जो परेड है वो अपनी निकाल सकते हैं, क्योंकि कोविड-19 के जो केसेस हैं वो बढ़ने के चांसेस हैं, ठीक है। शिगमो बेसिकली एक सेलिब्रेशन है जिसमें basically golden harvest of paddy जो है उसकी यहाँ पे खुशी में ये मनाया जाता है। ट्राइबल कम्युनिटीज जो गोवा की वो इसे सेलिब्रेट करती हैं। एग्रीकल्चर कम्युनिटीज का ये फेस्टिवल है और इसके साथ साथ इसे स्प्रिंग के ऑनसेट के तौर पे भी, कि जो स्प्रिंग जो है वो आपका पूरा चंक शुरू हो चुका है अभी, उसके तौर पे भी सेलिब्रेट किया जाता है। और वैसे स्प्रिंग जो है हमारा मार्च 19 से I suppose शुरू हो चुका है। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर होगा वो होगा Goa. C is the correct answer, ठीक है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number 9, जो कि फेस्टिवल को लेकर ही है, ठीक है। यहाँ पे पूछा है कि एक फेस्टिवल है, 4 ऑप्शन आपको दिए हैं, क्या वो होली है, दिवाली है, बैसाखी है या न्यू ईयर है, जिसको अलग अलग जगह पे अलग अलग नामों से जाना जाता है। कहीं पे उसे शिगमो कहा जाता है, कहीं पे उसे डोल यात्रा कहा जाता है, कहीं पे उसे शिमगा कहा जाता है, कहीं पे उसे कामाधान कहा जाता है। तो हम किस फेस्टिवल की बात कर रहे हैं जल्दी से बताएं। क्या हम होली की बात करें, दिवाली की बात कर रहे हैं, बैसाखी की या न्यू ईयर की, बताएं। चलिए देखिए, Shigmo is celebrated all over India but with different names. तो ये क्या है, नॉर्थ इंडिया के अंदर इसे कहते हैं होली, ठीक है, और असम और बंगाल के अंदर इसे कहा जाता है डोल यात्रा, ठीक है। Then south India के अंदर इसे कहा जाता है कामदहन और महाराष्ट्र में इसे कहा जाता है शिमगा, ठीक है। तो यहाँ पे कहा गया है कि शिमगो जो है पूरी इंडिया के अंदर सेलिब्रेट किया जाता है, नॉर्थ इंडिया में इसे क्या कहा जाता है, होली। तो बेसिकली होली की ही बात हो रही है जिसे अलग अलग राज्यों के अंदर अलग अलग नामों से जाना जाता है।
इन सभी त्योहारों के अंदर जैसे होली का दहन होता है, वो एक प्रक्रिया, वो एक प्रोसेस जो होता है, वो एक ट्रेडिशन जो होता है, उसे फॉलो किया जाता है। तो आंसर आपका हो जाएगा होली। चलते हैं नेक्स्ट और आज के लास्ट क्वेश्चन के ऊपर, जो कि सीबीएसई के असेसमेंट फ्रेमवर्क को लेकर है। पूछा गया सीबीएसई की असेसमेंट फ्रेमवर्क को लेकर बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है। पहली स्टेटमेंट कहती है it is rolled out for class 6 to 10, छठी क्लास से लेकर 10वीं क्लास तक के लिए इसे रोल आउट किया गया इस फ्रेमवर्क को। It will include subject like English, maths and science, ये सब्जेक्ट्स जो हैं इसके अंदर डाले गए हैं और ये ब्रिटिश काउंसिल के साथ कोलैबोरेशन करके शुरू किया जा रहा है। सोचें। चलिए देखिए, एक नया सिस्टम जो है वो लाया जा रहा है, इसके थ्रू टीचर्स को भी ट्रेन किया जाएगा, क्वेश्चन पेपर को बनाया जाएगा, एक अलग तरीके से बनाया जाएगा और बच्चों को एक अलग तरीके से असेस करने की बात करी गई है। तो आप जानते हैं कि पिछले कुछ सालों से हमारा जो फोकस है वो अंडरस्टैंडिंग और क्रिएटिविटी पे ज्यादा है, मगिंग अप फैक्ट से हम दूर जा रहे हैं। तो ये नया फ्रेमवर्क जो है वो एजुकेशन मिनिस्टर जो है मिस्टर रमेश पोखरियाल निशांक, उन्होंने लॉन्च किया है। तो ये मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने ब्रिटिश काउंसिल के साथ कोलैबोरेशन करके बना रहे हैं। ठीक है, it's aligned with the national education policy का जो हमारा विजन है कि हमें क्रैमिंग नहीं करवानी है बच्चों को, हमें उन्हें बर्डन नहीं करना है फैक्ट्स को याद करवा के, रट्टा मरवा के, लेकिन हमें उनको क्या करना है, हमें उनको इनोवेटिव बनाना है, हमें उन्हें मोर जो इंफॉर्मेशन देनी है वो अंडरस्टैंडिंग के तौर पे देनी है, हमें उन्हें मोर क्रिएटिव बनाना है, इस चीज के ऊपर फोकस किया जा रहा है। ठीक है, और ये जो चीजें ग्लोबल स्टैंडर्ड से भी मेल खाती हैं, क्योंकि बाहर अगर आप देखेंगे वेस्टर्न कंट्रीज के अंदर भी, वहां पर भी क्रैमिंग के ऊपर ध्यान नहीं दिया जाता, रादर वहां पे क्रिएटिविटी और इनोवेशन के ऊपर ध्यान दिया जाता है। तो यस, 6th class से 10th class तक इसे रोल आउट किया गया है। इंग्लिश, मैथ, साइंस इसमें इंक्लूड रहने वाला है। ब्रिटिश काउंसिल के साथ कोलैबोरेट करके इसे बनाया जा रहा है। आंसर आपका हो जाएगा डी। तो यहाँ पे 10 क्वेश्चन जो है हमने कंप्लीट कर लिए हैं। एक बार इसे 2 मिनट में रिवाइज करते हैं और फिर प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू का एक एक क्वेश्चन मैं आपको देने वाला हूँ। चलिए, सो यहाँ पे जब हम रिवाइज करेंगे तो I expect कि आप लोग जितनी भी चीजें उस क्वेश्चन को लेकर याद है आपको उससे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा, क्योंकि कमेंट सेक्शन के अंदर सिर्फ जो चीज मैं पूछ रहा हूँ उसके अलावा भी चीजें लिखनी है ताकि आपको वो चीजें एग्जाम में याद रहे। हमने डबल म्यूटेंट के बारे में पढ़ा था, जल्दी से बताएं कि इससे नुकसान क्या हो सकता है और ये कहाँ पे आए। चलिए, तो यहाँ पे नुकसान सबसे बड़ा ये था कि हो सकता है वैक्सीन का इंपैक्ट इसके ऊपर ना हो और साथ ही साथ जो इन्फेक्शन है वो मे बी बहुत स्पीडली फैले। कहाँ पे इसे डिटेक्ट किया गया? इंडिया से सैंपल लिए गए, वहां पे इसे डिटेक्ट किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमने देखा था सुएज कैनाल के बारे में। सुएज कैनाल को लेकर एक टर्म मैंने आपको बताई थी, अगर आपको याद हो तो बताइएगा। यहाँ पर एक शिप जो है वो स्टक हो गई है, उसकी वजह से पूरा ट्रैफिक जैम हो गया यहाँ पे। और ये जो है कौन से दो कॉन्टिनेंट को कनेक्ट करता है ये भी बताइएगा। मेजर जो आपका इंटरनेशनल ट्रेड होता है वो इसी के थ्रू जाता है। एशियन शिप्स यूरोप में जाती हैं, यूरोप से शिप एशिया में आती हैं। 12% वर्ल्ड का ट्रेड वॉल्यूम यहाँ से जाता है। ठीक है, ये मेडिटेरेनियन सी को रेड सी से कनेक्ट भी करता है और अफ्रीकन को एशियन कॉन्टिनेंट के साथ कनेक्ट करता है। ठीक है, चलिए, इंटरनेशनल ट्रेड आर्टरी, ये मैंने आपको एक टर्म बताई थी, याद रखिएगा।
Then next हमारा डिस्कशन हुआ था Cyclone के बारे में। तो यहाँ पे जिसने सुंदरबंस को काफी ज्यादा नष्ट किया था, डैमेज किया था 2020 के अंदर, उसका नाम बताइए। काफी सारी जो पॉलिटिकल पार्टीज है they are promising कि हम सुंदरबंस को री एस्टैब्लिश कर देंगे, यहाँ पे इसे रीडेवलप करने में हम अपना पूरा सहयोग देंगे। तो ये था एम्फन, ध्यान रखिएगा Cyclone एम्फन। फिर हमने डिस्कशन किया था लोकपाल के बारे में। तो लोकपाल क्या कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी है, यस या नो? ये आंसर करेगा it is a statutory body, ये तो पक्की बात है। तो यहाँ पे ओम्बड्समैन है और ये करप्शन के केसेस को देखता है, जिसके अंदर प्राइम मिनिस्टर से लेके सिविल सर्वेंट तक सभी लोग इसके अंदर आते हैं। इवन ऑल the officers जो ग्रुप ए के हैं या फिर ग्रुप बी सी डी में जो भी एम्प्लॉइज काम करें वो सभी इसी के अंदर आते हैं। Then question number 5 के अंदर हमारा डिस्कशन हुआ था चीफ जस्टिस को लेके। तो चीफ जस्टिस के लिए क्या कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कोई प्रोविजन है, यस या नो करके आंसर बताइएगा। आर्टिकल 124 जो है वो सुप्रीम कोर्ट जजेस को लेकर ऑप्शन डाला हुआ है, प्रोसेस बताया हुआ है, ठीक है। अभी जो Sharad A Bobde chief justice है वो चाह रहे हैं, तो उन्होंने जस्टिस NV Raman का नाम जो है रेकमेंड किया है। और यूजुअली ये प्रैक्टिस होती है कि जाते हुए ये जो नाम है लो मिनिस्टर को रेकमेंड करके जाया जाता है। यहाँ पे मैंने आपको जो अपकमिंग सीजीआई उनके बारे में भी बताया था और आपको ये भी कहा था कि होली 50 कोड को यूज कर लीजिएगा to get the straight 50% discount. चलिए, और अपनी सीरीज को अच्छे से कंप्लीट करिएगा। फिर हमने ज़ाबरवान रेंज के बारे में देखा था, कहाँ पे लोकेट करती है, पीर पंजाल और ग्रेट हिमालयन रेंज के बीच में। और क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ने हम सभी को इन्वाइट किया है कि J&K के अंदर जो आपके ट्यूलिप गार्डन है उसको देखने के लिए जरूर आए, तो ये चीज इंपॉर्टेंट हो जाती है एग्जाम के लिए भी। तो मैंने यहाँ पे इसकी जो लोकेशन थी वो भी आपको बता दी थी। नेक्स्ट, मैनग्रोव सबसे ज्यादा कहाँ पर है, वेस्ट बंगाल, गुजरात, अंडमान निकोबार में पाए जाते हैं। और सुंदरबन नेशनल पार्क के बारे में यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, ये सब चीजें मैंने आपको बताई थी। और ये सुंदरबन कहाँ लोकेट करते हैं ये भी मैंने आपको मैप के ऊपर दिखाया था। फिर हमने नेक्स्ट डिस्कस किया था शिग महोत्सव के बारे में, ये कहाँ से आता है, गोवा से। और अभी कोविड-19 की वजह से कहा गया है कि जो परेड होगी वो सिर्फ लिमिटेड जगहों पर ही करी जाएगी। फिर हमने होली जो है अलग अलग जगह पे कैसे दहन करी जाती है, नाम क्या क्या होता है वो देखा था। देखिए नाम जरूर पता होना चाहिए आपको। नॉर्थ इंडिया के अंदर इसे होली कहते हैं, ठीक है। आसाम और बंगाल में इसे डोल यात्रा कहते हैं। Then south India के अंदर इसे कामधेन कहते हैं और महाराष्ट्र के अंदर इसे शिमगा कहते हैं। शिगबो हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। Then last question में CBSE assessment framework के बारे में बात हुई थी। तो यहाँ पे हमारी जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है उसको ध्यान में रखते हुए जो ये नया फ्रेमवर्क है ब्रिटिश काउंसिल के साथ कोलैबोरेट करके बनाया गया है। इसके अंदर इंग्लिश, मैथ, साइंस जैसे सब्जेक्ट्स को डाला गया है। 6th class से 10th class तक के लिए एक नया असेसमेंट सिस्टम जो है वो इसके अंदर लाया जा रहा है, ठीक है। अंडर the new system जो टीचर्स है उनको भी ट्रेन किया जाएगा, क्योंकि जब वो ट्रेंड होंगे तभी वो सही तरीके से असेस भी कर पाएंगे और बच्चों को आगे गाइड भी कर पाएंगे। तो 10 क्वेश्चन हमारे यहाँ पे कंप्लीट होते हैं। I hope आपने काफी अच्छा स्कोर किया होगा और रिवीजन काफी अच्छे से करी है। प्रीलिम्स, मेंस, इंटरव्यू का क्वेश्चन देख लीजिए, उसके बाद कमेंट सेक्शन में अपने मार्क्स लिखिएगा और बताइएगा कि क्या आपने अपने टारगेट को अचीव किया या नहीं किया।
चलिए prelims का क्वेश्चन देखते हैं। वैसे ही हमने डिस्कस किया हुआ है, तभी मैं आपसे पूछ रहा हूँ, आज के लेक्चर में से नहीं है। हमने जे कर्व के बारे में आज से कुछ दिन पहले इकोनॉमिक्स स्टैंड पॉइंट से डिस्कस किया था। जे कर्व क्या होता है, ठीक है, हमने जे कर्व के बारे में देखा था, we curve के बारे में देखा था, डब्ल्यू के बारे में देखा था, राइट। डब्ल्यू टाइप रिकवरी क्या होती है, we type recovery क्या होती है, एल शेप क्या होता है, ये सब चीजें हमने डिस्कस करी। तो जे कर्व के बारे में बताइएगा। मेंस के क्वेश्चन पे आते हैं, what is the significance of Sundarbans. आप देख रहे हैं कि various political parties West Bengal के अंदर सुंदरबन के इशू के ऊपर, M1 के इशू के ऊपर जो इलेक्शन लड़ रही है, तो सुंदरबन की सिग्निफिकेंस क्या है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है ज्योग्राफी के अंदर आपसे, क्योंकि अभी ये जो इशू है काफी हॉट टॉपिक बन चुका है। तो आप मुझे बताइएगा 150 वर्ड्स के अंदर सुंदरबन का सिग्निफिकेंस क्या है, कि काफी सारी पॉलिटिकल पार्टीज हैं इसको इशू बनाकर लड़ाई कर रही हैं या फिर कहीं के इलेक्शन लड़ रही हैं। यूजुअली क्या होता है, इशू किसको बनाया जाता है, कास्ट को बनाया जाता है, रिलीजन को बनाया जाता है, डेवलपमेंटल इश्यूज नहीं रहते हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ यूनिक देखने को मिल रहा है। Let's see आप क्या लिखते हैं इसके अंदर। इंटरव्यू का क्वेश्चन और भी अच्छा है। Will you vote to the candidate who belongs to your caste and promise to work for your caste और the other candidate who is not of your caste but equally honest. तो यहाँ पे दो कैंडिडेट है, एक व्यक्ति ऐसा है जो कि आपकी कास्ट का है, ठीक है, एक व्यक्ति ऐसा है जो आपकी कास्ट का नहीं, लेकिन दोनों ही इक्वली ऑनेस्ट है, दोनों ही इक्वली कमिटेड है काम करने के लिए, देश के लिए काम करने के लिए, देश के हित में काम करने के लिए। तो आप डिसीजन कैसे लेंगे? देखिए अब थोड़ा सा ट्रिकी हो जाएगा आपके लिए, क्योंकि मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपकी कास्ट का व्यक्ति ऑनेस्ट नहीं है, क्योंकि वो ऑनेस्ट नहीं होता तो आपके लिए आंसर करना इजी होता है कि भाई जो ऑनेस्ट है उसके लिए मैं वोट करूंगा। लेकिन एक व्यक्ति आपकी कास्ट का है, एक व्यक्ति आपकी कास्ट का नहीं है, दोनों ही इक्वली ऑनेस्ट है, दोनों ही इक्वली काम करने के लिए तैयार हैं। आपको अब बताना है कि आप कैसे वोट देंगे, क्या पैरामीटर को कंसीडर करेंगे। Now let's see आपके आंसर क्या क्या आते हैं। अपना मेंस का आंसर इस ग्रुप में डाल दीजिएगा, prelims और इंटरव्यू का आंसर इस ग्रुप में डाल दीजिएगा। prelims के जो अभी मार्क्स आपने देखे वो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद कमेंट सेक्शन में अभी लिख दीजिए। These are the marking schemes जो आपके सामने हैं और इसमें आपको बताना है कि कितना टारगेट आपने सेट किया था and what is the score which you have achieved, कितना स्कोर आपने अचीव किया जल्दी से बताएं, किसने कितना स्कोर किया है जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताइए। जीरो भी स्कोर किया तो भी घबराने की बात नहीं है, you can easily write it down because आगे आने वाले टाइम में you will see your score improving. तो यहाँ पे 6 या 6 से ज्यादा किया, of course then you are in the safe zone. Less than 6 किया है तो आपको थोड़ा सा ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। और जब नेक्स्ट टाइम आप वीडियो देखेंगे तो अपने नोट्स जरूर बना लीजिएगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा because that help us a lot. Because YouTube when you like the video, YouTube जो है बाकी सभी जगहों पे वीडियो को रेकमेंड करता है, because when you like something YouTube thinks yes it is a good material, और वो बाकी सभी स्टूडेंट्स को भी वो मटेरियल रेकमेंड करता है। So that's how you can help us. चलिए टेलीग्राम का ग्रुप जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं। कोई भी डाउट होता है you know where to approach me. Thanks for watching, I will see you today itself because आज 8 बजे भी हमारी क्लास होने वाली है टेक्स्ट बुक के ऊपर। I will see you there, take care, have a nice day.